अंकलेश्वार नू बलबला कुंड जया नर्मदे हर ना जैगोस करतानी साथे कुंड में पानी पान परपोटा रुपे उचणी आ जैगोस मा पोतानो सुर पुरावेशे जना दर्शन मातर थी पापो नश्ट थाई छे तिवी पावन सलीदा मा नर्मदा तेना बक्तों ने डगले ने पगले पोताना होवानो अहसास करावेशे विश्वानी आ एक मातर न दीछे जैनी परिक्रमा कराईचे अने परिक्रमा पास्यों सतर मा नर्मदा तेवनी साथे छे तेनी अनुबूती करता होईचे अंकलेश्वर दी 10 किलोमीटर दूर बरुडी गाम मा बरुडेश्वर महादेव मंदीर आवेलू छे बरुडेश्वर महादेव आजनी निकंटेश्वर महादेव तरीके पुझवा मा वेचे अंक्लेश्वर एमांडवे रूशी, मारकन रूशी, कश्यप रूशी, सहीद अनेक रूशी मुनियों नी तपूभूमित रही छे कश्यप रूशी नी तपस्याथी प्रसन थेई मां नर्मदा है बलबला स्वरुपमा दर्शन आप्या अही नर्मदा परिक्रमा वास्यों माटे रहवा जन्बा सहीतनी नीशूख सेवा चाले छे अही मां कुन्द मां कहवाई छे कि त्या नर्मदा महियानों जैगोस करता हो भी साथे कुन्द मां परपोटा उप्ववे छे अन्या परबोटापन जाने नर्मदा महियाना जैगोस्मा पतानों सुर्प पुरावतावर तेल अनुभूती थाही रही चै हम धनने जोरते हैं मेरा नाम स्वामी राजराजेश्वर गिरी कश्यब पीठादीश्वर ये कश्यब रिशी आस्रम है इसकी सात्मी पीड़ी पर मैं बिराजमान हूँ सात्मी पीड़े पर मुझे संत समाजने बिठाया हुआ है मैं निरंजनिया खाड़ेशे हूँ यह कश्यप रिशी जी की तबस्तली है और यह जो कुंड का महत्व है वो ऐसा है कि कश्यप रिशी जी की तबस्या से प्रसन नो करके मा नरमदा रतना शागर के शाथ में प्रगठ हुई इसलिए यहाँ भारत के जितने भी नरमदा पर कमावाशी है यहाँ कुंड के दर्सन करने आते हुश महिशनान करते तरपन करते हैं मारजिन करते हैं और पिंडदान भी करते हैं कुंड का रहस्य क्या है इस कुंड का रहस यही है कि कश्यप रिषी जी की तपश्या से नरमदा जी प्रसन हुई और प्रसन होकर के रतना शागर के शांध इस कुंड के बुलु बुला कुंड के रूप में प्रिगठ हुई ये इसका उल्ले कैसा है माराजी कि कश्यप रिशी जी आदी रिशी माने जाते है जब शे श्रष्टी प्रारम हुई है तब से कश्यप रिशी जी सब तुरिशियों में पहले रिशी माने जाते है और दूसरे ब्रह्मा जी माने जाते है लोकों में जितनी भी शंतान हैं आप और हम सब जीव जनतु से ले करके शब कश्य प्रिशी जी की ही शंतान है इसलिए यह आश्रम जो है अनाधी काल से चला आ रहा है जब से स्रेश्टी हुई है तब से यह आश्रम की इस्तापना हुए